है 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 यह देख रहे हैं यहां पर एक हैंड पंप जो खराब हो चुका है यहां पर पाइप इसका क्रेक है तो यहां कम से कम 35-40 फिट लंबा है यह यू पीवी सी पाइप में जॉइंट करके जो ठेरेट चूरी काट करके बनाया हुआ यहां पर पहले यह वाइरिम हो चुका है जो यहां पर देखने हैं चूरी कट चुका है वह भी हम आपको दिखाएंगे जो कैसे कटा हुआ है तो यहां पर देख लिए 40 फिट लंबा 40 या 45 फिट है तो यह हैंड पंप खोल करके और इसे दुबारा रिप्लेस करेंगे यहां यह लब फिश्य पाइप निया डालकर एक जगर से दूसरे जय करेंगे तो सबसे पहले यहां पे हैंड फॉंप हमने खोल करके रख दिया है यह देखर हैं हैं इसो टाइम लगा तो यहां पर कितना लंबा मनला लु争न ढला है तो इसे काट करके हटाएंगे पहले और उसके पाद यह देख रहे हैं जो फर्स तोरा जा रहा है तो यह देख रहे हैं यहां से इसका कट गया था चूड़ी जो थेरे रोटायो कट गया था तो हमने काट के इसे हटा दिया है और हटाने के बाद अब पाइप यहां से हटाए कर––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––– से वरा सेमटी होता है वरा सेमटी लगाया है और एक ही ज्याइब कर दिया ओर इसको चुंच करके यह आएक करें अ और उसमें पलंबर सही से चारो तरफ लगाए के फीटेप लगाए ताकि लीकेज की संभावना ना हो तो यह देख लिए इतना लंबा लाइन है यह 40-45 फीट लंबा लाइन है तो यहां पे देख रहे हैं एक सौकिट यहां पे लगा हुआ है जो यूपीबीसी का है पाइप सुलोशन अची से लगा है कि यहां पर ही एक दो सौकिट हमने लगा है यहां पर तीन सौकिट लगा हुए है दोस्तों खरते हैं और मॉटा मूटी चार-दस फिट का पाइप लगा हुआ है और थोड़ा सा और आगे लगा हुआ है और यहाँ पे देखरेंए MTA जो बड़ा से हैं और यह एक ती यह पुराना रिफलेस करके हमने खोला है और नया MTA लगा के यहां पर ऐसे सेटिंग करेंगे यह देख लिए इस तरीका से सेटिंग होगा तो आईए हम इसे सेटिंग करने से पहले एक बार और आपको दिखा देते हैं यह देख लिए इतना लंबा लाइन है और अच्छी तरीके से जॉइंट करेंगे तो आपका सही काम होगा यहां देख लिए हैं जुआ करेंगे यहां पर देख लिए जे लिएमटे औरहम मीटी डल चुका है और यहां maidने थाफ मीटी होगा करम पांच इंची धलाई होगा उसके बाद हम हैंड पॉम्प फिट करेंगे तो यह देख लीजे हैंड पॉम्प फिट करने से पहले हमने धलाई किया था फिर क्लेंपू लगाया है जिस लेवल में यहां पर चबूतरा बनेगा और यहां पर देख रहे हैं डेरवाई एक कटी हम कर चल जाएगा और उसके बाद 10 या 15 मिनिट आप देखें इसे कि लिकेज है की नहीं है तो चलिए हम अब चला के दिखा देते हैं तो पानी पकर लिया है फिर हम चला के दिखा देते हम 10 मिनिट के बाद चलाए हैं यह देख लीजे हमारा सक्सेस्पूल काम हो चुका है या शो कि यहाँ इसे आथ चाहत हुआ हमें चाहिए तो दोस्तों मोटर स्टाट करने के लिए सबसे पहले पावर बूर्ड हमें चाहिए तो यहाँ पर एक बावया East Häp का जो बेंड हमने बनाया है ताकि यहां पर असनान घर जब बनेगा तो यहां पर भी हम बिना टंकी का यहां पर सावर और नल लगाएंगे उसके लिए इसलिए हम यहां टुलू बेंड नहीं लगाया है तो यह देख लिए आप पलंबर प्रोपर लगाएंगे और टेप सही लगाएंगे तो आपका लिकेज नहीं होगा और यहां पर हमने 10 और 6 एंप्यर का हमने एम सीवी लगाया है इसका कवर कर करके तो चलिए हम मोटर स्टार्ट कर देते हैं तो देख लिए हमने मोटर स्टार्ट कर दिया है और इसका फोर्स हम दिखा रहें आपको देख लिए ये मोटर का कितना फॉर्च है तो दोस्तो बहुत ही अच्छा मोटर और हैंड पम 보ा और अच्छा लागा क्या एक। फिटिंग हुआ है तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो फिलीज लाइक करे और अपने दोस्तों में सेयर करे और जो भी दोस्त हमारे चैनल में नए है फिलीज चैनल सस्क्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबाएं